Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर 2020 के news article of the Indian Express discuss करेंगे। And before starting the session please do like, share and subscribe to our channel and press the bell icon. ठीक है, तो आपको लाइक करना है वीडियो, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है एंड बेल आइकन को प्रेस करना है। So let's get started without wasting much time. सबसे पहली जो न्यूज़ है, मतलब लास्ट पेज से मैं शुरुआत कर रही हूँ, जिसकी आदत हो गई है स्पोर्ट्स पेज से स्टार्ट करने की। तो if you are not liking this method आप मुझे बता सकते हो, तो हम शुरुआत वाले पेज से ही स्टार्ट करेंगे, फ्रंट पेज से। ठीक है, अभी जो है देख लेते हैं, not a set out of line. तो फाइनली मैंने बोला था, I knew that कि राफा will win. ठीक है, राफेल नडाल जो है वो जीत गए हैं। ठीक है, ये स्पेनिश प्लेयर हैं और टेनिस टेनिस से रिलेटेड है। ठीक है, तो टेनिस इन्होंने जो जोकोविच है उनको हरा दिया है and it was a really perfect match, wins thirteenth French Open title without dropping a set. ठीक है, तो थर्टींथ फ्रेंच टाइटल ये जीते हैं और मोस्ट ग्रैंड स्लैम टाइटल जो है ये विदाउट ड्रॉपिंग अ सेट ऐसे ही जीते हैं। ठीक है, चार जो थे नडाल ने 2008, 2010, 2017, 2020 में इस तरीके से ही जीते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे नोवाक जोकोविच ने भी काफ़ी ज़्यादा इनकी तारीफ़ें की थी कि मतलब काफ़ी अच्छा इन्होंने प्ले किया था यहाँ पे परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे हम फ्रेंच ओपन के बारे में एक बार देख लेते हैं, तो क्योंकि पूरे मतलब एक बार बहुत ही न्यूज़ में रहते हैं फ्रेंच ओपन, यूएस ओपन, तो आपको पता होना चाहिए एटलीस्ट कि क्या चलता है स्पोर्ट्स में, है ना। तो ये मैंने न्यूज़पेपर की कटिंग भी यहाँ पे ऐड कर दी है। And the French Open is an international tennis tournament. ठीक है, इसको रोनाल्ड गैरोस भी कहते हैं। रोनाल्ड गैरोस मैंने बताया था कि स्टेडियम भी है, वहाँ पे ही ये प्ले किया जाता है पेरिस में, फ्रांस में, है ना। और लेट मई में होता है हर साल, लेकिन इस बार कोरोना वायरस की वजह से ये अभी हो, हो रहा है। And it is the second of the four tennis grand slam events, है ना। फोर है, फोर टेनिस ग्रैंड स्लैम, बाकी के तीन कौन है? Australian, preceding the Wimbledon and US Open. ठीक है, और ये जो एफ एफ टी है यानी कि फ्रेंच टेनिस फेडरेशन, उसके द्वारा ये शुरू किया जाता है। First F O French Open men's was जो प्लेड किया गया था मेंस का 1891 में था, और इसके जो विनर थे वो ब्रिटिश प्लेयर थे एच ब्रिक्स। ठीक है, and then French Open women's championship 1897 में पहली बार खेली गई थी और जो चैम्पियन थी इसकी एडिने मैसन थी, फ्रेंच की ही थी। ठीक है, तो ये भी याद रखना है। Then 1907 में जो फ्रेंच ओपन था, ठीक है, ये सैंड कोर्ट्स पे प्ले किया जाता था, लेकिन अभी it is the only grand slam tournament being played on clay courts. ठीक है, क्ले कोर्ट में ये खेला जाता है। एंड जो दूसरी ज़्यादा हमारे लिए इम्पॉर्टेंट चीज़ है जानना, the French Open 2020 schedule to be held in May 2020 postpone to September 2020 due to COVID nineteen pandemic. तो बस इतना ही जानना इंपॉर्टेंट था इसमें। ठीक है, एक और स्पोर्ट्स से रिलेटेड न्यूज़ है, ज़्यादा न्यूज़ रहती नहीं है स्पोर्ट्स से, तो जो इम्पोर्टेंट मुझे लगेंगी, जो मन होगा मेरा बताने का वो मैं बताऊँगी, है ना, जो इम्पोर्टेंट होंगी। तो यहाँ पे क्या, Anwar should be allowed to play F A expert tells A I F F, ठीक है। तो यहाँ पे जो ए I F F क्या, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, तो ये जो अनवर अली हैं इनको मतलब uh, कुछ प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम कॉल्ड हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी, ठीक है। तो एच सी एम की इनको प्रॉब्लम है। अब एच सी एम क्या होता है, एक ऐसी कंडीशन होती है आपके जो हार्ट का जो पार्ट होता है वो थिक हो जाता है, है ना, where a portion of heart becomes thick without any obvious cause. तो इनको यही प्रॉब्लम थी। और ये जो है मेडिकल डायरेक्टर भी हैं of the London marathon has submitted, Sanjay Sharma जो हैं, तो उन्होंने सबमिट किया था इनके जो एनालिसिस था राइटिंग कि मतलब इनको खेलने दिया जाए या नहीं खेलने दिया जाए। तो वैसे यहाँ पे जो ये डिजीज़ है इसका नाम याद रखना, हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी, ठीक है, तो ये है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है, RBI to move to next gen application for managing forex gold reserve, ठीक है। तो आरबीआई ने ये बोला है कि जो नेक्स्ट जनरेशन ट्रेजरी एप्लीकेशन है एन जी टी ए, ठीक है, तो जो कंट्री का जो फॉरेन रिजर्व होगा, जो फॉरेक्स रिजर्व जितना भी एक्सचेंज रिजर्व होता है या फिर जो गोल्ड रिजर्व है, तो उसके लिए उसको मैनेज करने के लिए एन जी टी ए, ठीक है, एन जी टी ए क्या है, नेक्स्ट जनरेशन ट्रेजरी एप्लीकेशन, तो इसको बनाया जाएगा। अब ये क्या होगी, it would be a web based application providing scalability, maneuverability and flexibility to introduce new products and security besides supporting multi-currency transaction settlements, ठीक है। तो ये बस इसमें यही याद रखना है। और इसमें जैसे fixed income, forex, money market, gold, as per the document, prime bidder should be registered Indian entity under the represent respective acts of India, तो ये है इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट न्यूज़ है South Korea worries about North new new missiles, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मैसिव परेड हुई थी नॉर्थ कोरिया की, जहाँ पे न्यू वेपन्स जो थे intercontinental ballistic missile I C B M और जो I S L B M है सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल, तो ये सारे शो किए गए थे यहाँ पे, है ना। तो यही किम जोंग उन जो है, तो यहाँ पे साउथ कोरिया का थोड़ा बहुत चिंता है इनकी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, after protest and global social media campaign Nigeria police dissolve controversial unit, ठीक है। तो अब अगर एग्जाम में कहीं पे भी पूछ लिया जाता है कि जो hashtag hashtag end end SARS, ठीक है, और नीचे से ऑप्शन में दे दिया जाएगा आपको कोविड नाइन्टीन, तो मोस्ट ऑफ द पीपल जो आ, मतलब न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, तो वो कोविड नाइन्टीन को सही बोल देंगे क्योंकि उन्होंने पढ़ा हुआ है और ये ट्वेंटी ट्वेंटी में चल भी रहा है सार्स, क्योंकि वायरस जो है क्या है, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम है ना। लेकिन ये यहाँ पे ऐसा नहीं है, ये नाइजीरिया में एक ट्विटर कैंपेन शुरू हुआ है, ठीक है, सोशल मीडिया कैंपेन, जो यहाँ के एक पुलिस की यूनिट थी, ठीक है, जिसका नाम है सार्स। तो सार्स क्या है, स्पेशल एंटी रॉबरी स्क्वाड। तो इन्होंने थोड़ा मतलब एक होता है ना अपनी पावर का आवश्यकता से अधिक यूज़ कर लेना, तो इन्होंने वही चीज़ की, लोगों के साथ ब्रुटैलिटी हुई, तो इस वजह से इनको डिसॉल्व करने की मांग की गई और फाइनली इसको डिसॉल्व भी कर लिया गया है इस यूनिट को।
It is also prompted a globally trending social media campaign to disband the group, है ना, नोन एज सार्स। तो ये चीज़ है। और यहाँ पे जब हमने नाइजीरिया के बारे में अगर देखा है तो उसके बारे में हमें थोड़ा सा पढ़ लेना चाहिए, इसकी लोकेशन देख लेनी चाहिए, I R से रिलेटेड है और बोको हरम की वजह से ये न्यूज़ में रहता है, ठीक है। तो ये तो हमने ऑलरेडी पढ़ ही लिया है कि सोशल मीडिया कैंपेन है, है ना, जहाँ पे रेप, टॉर्चर, अनलॉफुल अरेस्ट, ये सब चीज़ें हुई, ह्यूमन रिलेशन हुआ, extra judicial killings and extortion, तो ये सब चीज़ें हैं। And SARS officers profile youth largely based on appearance, mount legal road blocks वगैरह, तो ये सब चीज़ें कर रहे हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पे है हम देख लेते हैं, यही है कि Nigerian police force dissolve the special anti robbery squad on Sunday October 11, ठीक है। अब देखो जीएस पेपर टू से रिलेटेड है, ठीक है, ऑर्गेनाइज क्राइम विद टेररिज्म। तो बोको हरम जो है एक मिलिटेंट ग्रुप है, ठीक है, नॉर्दर्न नाइजीरिया का मिलिटेंट ग्रुप, नॉर्दर्न नाइजीरिया का, और इसने tens of thousand of people killed by this organisation and बहुत सारे थ्री मिलियन जो लोग हैं उनको डिस्प्लेस किया गया, ठीक है। ये नाइजीरिया है, इसकी कैपिटल क्या है, अबूजा, है ना। ये बेनिन है यहाँ पे, ये कैमरॉन है यहाँ पे, नाइजर ये है, ठीक है। तो ये भी पता होना चाहिए आपको। और ये इसके कुछ डिस्ट्रिक्ट हैं। बोको हरम मिलिटेंट्स जो है ये नॉर्दर्न स्टेट जो है नाइजीरिया के, जैसे ये योबे, कानो, ये सब दिख रहा है ना आपको यहाँ पे, योबे और ये कानो, इन वाले रीजन में जो है बोको हरम, बोर्नो, बाउची, काडूना यहाँ पे रहते हैं। एंड बोको हरम मतलब क्या होता है, वेस्टर्न एजुकेशन इज़ फॉरबिडन, है ना। The group was founded in 2002 कि वेस्टर्न एजुकेशन क्या है, फॉरबिडन है, और 2002 में ये हुआ था एस्टैब्लिश्ड। और दूसरा चीज़ ये कि the group initial proclaimed intent was to uproot the corruption, है ना। पहले तो इन्होंने बोला कि जो नाइजीरिया में इनजस्टिस है, करप्शन है, तो उसको हटाएँगे, लेकिन which is blamed on western influences and it impose Sharia, है ना, इस्लामिक लॉ को इम्पोज करेंगे और जो वेस्टर्न चीज़ें हैं उनको हटाएँगे। 2015 में group pledged allegiance to the Islamic State in Iraq and the Levant, जो आईएसएल है, जिसको आईएसएस भी बोला जाता है, उसके साथ इन्होंने काम करना शुरू किया, ठीक है। तो ये नाइजीरिया की जो लोकेशन है वो भी याद रखना ज़रूरी है। नेक्स्ट न्यूज़, यहाँ पे हरिकेन के बारे में आया हुआ है कि हरिकेन लॉरा, ठीक है, अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी को ये आया था, ठीक है। हरिकेन जैसे जो यूएस और मैक्सिको वाला एरिया है तो वहाँ पे हरिकेन बोला जाता है। आप ये मुझे बताना या फिर आप अपना गूगल आउट कर लेना एक बार कि, कि कौन सी जगह में हरिकेन को मतलब टाइफून कहाँ बोला जाता है, वाइली वैली कहाँ बोला जाता है, है ना, ये सब चीज़ें आप बता सकते हो। नेक्स्ट जो न्यूज़ है that is related to editorials. तो एडिटोरियल्स में एमएसपी से रिलेटेड हमने काफ़ी सारे जो फार्म्स बिल हैं उसमें बहुत बार हमने पढ़ चुका है। तो ये भी जो है एमएसपी को सपोर्ट करता, मतलब एमएसपी को नहीं, जो जो गवर्नमेंट के द्वारा जो फार्म बिल इंट्रोड्यूस किए गए हैं तीनों, तो उसको सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि government buying of agriculture commodities was a crisis era policy, लेकिन अभी हमको ऐसे पॉलिसी चाहिए, ऐसे लॉ हमको चाहिए जो फार्मर्स को ज़्यादा स्पेस दें, उनके जो प्रोड्यूस है उसको बाहर भी सेल कर सकें। और जो न्यू फार्म बिल है वो बिल्कुल इसी दिशा में वो बिल्कुल कारगर सिद्ध होंगे, है ना। In the next three to five years hundreds and thousand of company will be encouraged, है ना। काफ़ी सारी जो सप्लाई लाइंस हैं उसको बनाने के लिए बहुत सारी कंपनीज को हम क्या करेंगे, एनकरेज करेंगे। एंड जैसे कि line of milk as a result of this change in farm laws. तो ये जो सप्लाई लाइंस होंगी, चाहे वो एफ पी ओ से रिलेटेड हो, फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन, या फिर एग्रीगेटर्स के थ्रू हो, तो ये क्या होंगी, will be created in states where these company find uh, their right investment climate. जहाँ हमको अच्छा एक बेहतरीन मतलब निवेश के हमको uh, वातावरण दिखेगा तो वहीं पे तो कंपनी भी इन्वेस्ट करेगी ना। तो some will fail but many will succeed and these companies will help raise productivity. तो प्रोडक्टिविटी में कंपनियां हेल्प करेंगी। And what has happened in the poultry sector, milk and poultry don't have M S P, है ना। तो इन दोनों सेक्टर में तो एम एस पी है ही नहीं, जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो इन दोनों सेक्टर में नहीं है। And farmers do not have to go through the mandi system, है ना। इसमें मतलब इनको यहाँ पे मंडी सिस्टम में भी नहीं जाते हो, जो हाई कमीशन उनको पे करना पड़े, मार्केट फ़ीस और सेस वगैरह देना पड़े। और आपको ये पता है कि सिक्स परसेंट ही जो फार्मर है उनको ही एमएसपी का लाभ मिलता है इंडिया में, है ना। तो यहाँ पे सारे जो फेवरेबल पॉइंट्स हैं वही बताए गए हैं कि क्यों मतलब ये फार्म बिल्स हैं ये सही थे, है ना। तो ये सारे आप जो है लिख सकते हो अपने आंसर राइटिंग में, और इससे पहले वाले जो मतलब आर्टिकल हैं तो उनको भी आप रिवाइज़ कर सकते हो, है ना। Indian Express आप करके ये डाल देना कि Indian Express फार्मर्स अगेंस्ट जो मतलब जो बिल है उसके अगेंस्ट में जो व्यू पॉइंट है वो, और इसके फेवर में जो पॉइंट है, तो आर्टिकल आ जाते हैं अपने आप। रोड फ्रॉम हाथरस, तो ये भी आर्टिकल हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं अलग अलग एंगल से, है ना। तो police needs to be made accountable and freed from grip of politics. तो यही चीज़ बोला गया कि पॉलिटिक्स से जो है पुलिस को मतलब दूर होना पड़ेगा और उनको थोड़ा जिम्मेदार बनना पड़ेगा, जवाबदेही उनके अंदर होनी चाहिए, अकाउंटेबिलिटी इंश्योर की जानी चाहिए, है ना। तो ये चीज़ है। और कल भी हमने देखा था कि मतलब बाकी सबको तो कोरोना वायरस जो है, कोरोना वायरस से लोग अफेक्टेड हो रहे हैं, है ना, इन्फेक्टेड, लेकिन जो ये यहाँ के जो यूपी पुलिस है और जो यहाँ के जो मंत्री हैं, एसएचओ है, सब लोग किससे हो रहे हैं, इम्प्यूनिटी नाम का जो वायरस है, इम्प्यूनिटी नाम का डिजीज़ है उससे, है ना। कि मतलब पनिश, जो उनको पता है कि वो दंडनीय अपराध कर रहे हैं, it is a punishable offence, लेकिन उनको बिल्कुल भी डर नहीं है, किसी बात का कोई भय नहीं है, ना। तो इम्प्यूनिटी की बात की गई थी। तो यही चीज़ बोला गया है कि whenever the criminal justice process fail, है ना, जैसे ही हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम होता है इसकी जो प्रोसेस होती है, अगर इसमें कोई मतलब असफलता हमको मिलती है तो हमारे पास क्या होता है, हम यहाँ पे सीधा सीधा बोलते हैं हम नए लॉ बनाएंगे, है ना, न्यू लॉ हम क्या करेंगे उनको बनाएंगे, लेकिन हमारे पास ऑलरेडी इतने सारे लॉ हैं। What we lack is the honest implementation. हम ईमानदार तरीके से उसका इम्प्लीमेंटेशन ही नहीं करते हैं जो ऑलरेडी हमारे पास एग्जिस्टिंग लॉ है, है ना। अभी भी हम जैसे न्यू लॉ के नाम पे क्या कर रहे हैं, कुछ जो पुरानी चीज़ें हैं उनको ही हम चेंज करके उसका नाम बदल दे रहे हैं, लेकिन नाम बदलने से भी कुछ नहीं होगा अगर हम नए चीज़ें क-, जब तक जो पुरानी चीज़ें उसका प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा, नए में भी जब वो आ रही है तो उसका कोई भी, अ, मतलब सोल्यूशन नहीं हो सकता। तो now there is a committee, अभी एक कमेटी है रिफॉर्म, अ, जो क्रिमिनल लॉज में रिफॉर्म कमेटी एक बनी है। Hopefully the committee will suggest ways to make police accountable and free them from the influence of politics. तो ये बहुत ज़रूरी है कि पॉलिटिक्स के इन्फ्लुएंस में नहीं होनी चाहिए, जैसा कि हमने एस एस आर जो सुशांत सिंह राजपूत के केस में देखा है ना, तो हर जगह पे मतलब पॉलिटिक्स और पुलिस ये दोनों सेपरेट ही होने चाहिए। टॉकिंग पीस जो है, India is an important link in the ongoing process in Afghanistan. तो ये आर्टिकल यहाँ पे क्यों आया है, because जो अब्दुल्ला अब्दुल्ला है, ठीक है, अब्दुल्ला अब्दुल्ला ये बड़ा ही अच्छा न-, मतलब नाम सही लग रहा है याद करने के लिए, ठीक है। तो ये कह रही है कि कोई स्ट्रेंजर नहीं है, दिल्ली से पहले भी आए थे और इनकी जो विजिट थी लास्ट, अ, वीक में, अ, ये कौन है, chairman of the high council of national reconciliation Afghanistan was part of building a regional consensus for Afghanistan talks in Doha, है ना। जो तालिबान और उसके रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द अफगानिस्तान जो गवर्नमेंट है, तो उनके रिप्रेजेंटेटिव ने यहाँ पे मिलके बातचीत की थी और जो कुछ सिविल सोसाइटी के और दूसरे मेंबर थे तो यहाँ पे बातचीत की थी, है ना। तो हमारे भी कुछ स्ट्रैटेजिक इंटरेस्ट है यहाँ पे रीजन में एंड हमारे इंपॉर्टेंट लिंक है इन दिस प्रोसेस, लेकिन अभी दिल्ली को ही सोचना है कि उन्हें क्या करना है अभी, क्योंकि देखो यूएस और तालिबान जो है टॉक्स में इंगेज हैं, है ना, और जो वहाँ के, अ, अफगानिस्तान जो गवर्नमेंट है वो भी इंगेज्ड है, और एक तरह से पाकिस्तान क्या कर रहा है, फैसिलिटेटर का काम कर रहा है बीच में। तो यहाँ पे यही चीज़ बोली जा रही है कि who were acting at the, uh, behest of Pakistan has been the ghost at this table for Delhi, है ना। तो हम जैसे तालिबान को बिल्कुल भी रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं। हम क्या बोलते हैं, मतलब जो हमारी पॉलिसी है अफगानिस्तान के टुवर्ड्स वो क्या है, Afghan led, Afghan owned and Afghan controlled, है ना। तो यही हमारी पॉलिसी अभी भी हम इसको मेंटेन करना चाहते हैं, लेकिन ये चीज़ बोली जा रही है कि अभी धीरे-धीरे चेंजेस आ रहे हैं। एंड जो यूएस ने वहाँ से मतलब अर्जेंट उनकी डिज़ायर थी कि अफ़गानिस्तान से अपने ट्रूप्स को वहाँ से विड्रॉ करना, और फिर तालिबान जो था उसका काबुल में कम बैक, और पाकिस्तान काफ़ी सपोर्टिव रोल प्ले कर रहा था कि ये सब चीज़ें हों, है ना। तो यहाँ पे यही चीज़ बोला है कि अगर एक अरेंजमेंट यहाँ पे होगा तो वो एक पावर शेयरिंग अरेंजमेंट हो जाएगा, जो कि किसके साथ हो जाएगा, तालिबान का जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है उनके साथ, है ना। तो यहाँ पे वर्स्ट केस सिनेरियो ये हो सकता है कि जो 1996 की जो स्थिति थी कि या जब यहाँ पे तालिबान ने टेक ओवर कर लिया था, तो ऐसा बिल्कुल हो सकता है। एंड, uh, दूसरी चीज़ ये है कि आ, मतलब Delhi appears to have accepted है ना, कि that it has to play a role. हमें इमर्जिंग जो तालिबान है उसमें अपना रोल तो निभाना है। अब्दुल्ला की विजिट से ये मतलब क्लियर हो जाता है कि इंडिया की जो इंगेजमेंट है, काबुल भी चाहता है कि इंडिया की इंगेजमेंट प्रोसेस इस प्रोसेस में काफ़ी ज़्यादा इंगेज हम करें, इन्वॉल्वमेंट हमारा रहे। And India seems as yet unsure as to what that role should be. हमको पता नहीं है कि अब एग्जैक्टली हमारा रोल वहाँ पर रहने क्या वाला है, है ना। तो काफ़ी सारे जो कम्युनिकेशन के चैनल है वो ओपन होने चाहिए, यही सब चीज़ें बोली गई हैं। तो अगर क्योंकि तालिबान के जो लिंक है वो किससे रहते हैं, पाकिस्तानी नर्चर जो हक्कानी नेटवर्क I S I L है वो भी उससे ग्रो हो रहा है। तो हमें जो है ये सारे जो कॉन्ट्राडिक्शन है उसको थोड़ा सा दूर मतलब करना होगा। And can Delhi continue to maintain that it will have nothing to do with Pakistan, है ना। तो ये सारी चीज़ें तो नहीं कर सकते क्योंकि रीजनल जो कंसेंसस है उसमें पाकिस्तान का भी वहाँ पे इक्वली इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। तो इस वजह से यहाँ पे सारे जो कंट्रीज़ के डिफरेंसेस हैं उनको भी कंसीडर करते हुए two sides in the Afghanistan talks want as outcome for the process in Doha. तो अभी दिल्ली का जो डिलेमा है, ठीक है, तो वो सॉल्व हो सकता है इससे। नेक्स्ट है पोल्यूशन अमिड कोविड। तो पोल्यूशन और कोविड यहाँ पे बोला गया है। अभी आपको पता है कि एनसीआर में अभी क्या हुआ था, जो एयर क्वालिटी है वो काफ़ी पुअर हो गई थी, है ना। एयर क्वालिटी जैसे इंडेक्स जो है उसमें पुअर, सीवियर, सेटिस्फैक्ट्री ये सब उसके क्या होते हैं कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, है ना। तो एनसीआर में फिर जो डायरेक्टिव्स थे वो चीज़ बोली गई थी। अब जो सुप्रीम कोर्ट मैंडेटेड बॉडी है, यहाँ पे किस मैंडेटेड बॉडी की बात हो रही है, एनवायरनमेंट पोल्यूशन ईपीसीए है ना, एनवायरनमेंट पोल्यूशन कंट्रोल अथॉरिटी। तो सुप्रीम कोर्ट ने ही बोला था ये। और यहाँ के जो चीफ सेक्रेटरीज़ हैं कहाँ के, दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान के, तो यहाँ पे इनको बोला गया कि आप जो ग्रेप है यानी कि ग्रेडेड एक्शन रिस्पॉन्स प्लान, इसको अडॉप्ट करो, जो 2017 से ये जो है डिप्लॉयड हुआ है, मतलब हमने इसको एक्सेप्ट किया है कि जितने भी मतलब जो टॉक्सिक जो कॉकटेल ऑफ पॉल्यूटेंट्स हैं, है ना, उनको क्या करें, वो नहीं होने चाहिए, है ना, दिल्ली में अभी विंटर्स में क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहे हैं। तो इसके लिए ग्रेडेड एक्शन रिस्पॉन्स प्लान में क्या बोला गया कि आप सबसे पहले तो जो डीजल जनरेटर है उसको बैन कर दो। तो फिफ्टीन ऑफ अक्टूबर से ये बैन होंगे, है ना। Industry have asked to use only authorise fuel, केवल ऑथराइज फ्यूल का ही यूज़ करें। एंड म्यूनसिपल बॉडीज़ को डायरेक्ट किया गया है कि जो डस्ट कंट्रोल मेजर है, डस्ट कंट्रोल मेजर, तो वो मेजर लिए जाए। अगर आज आ जाते कि मतलब क्या क्या मेजर लिए जाने चाहिए, तो ये सारी चीज़ें हैं। और अगर हम पास्ट की बात करें तो जो हमने कंप्लीट बैन किया था डीजल जनरेटर्स पे, तो उससे कुछ ज़्यादा कुछ ऐसे चेंजेस नहीं आए थे, है ना। बहुत सारी और भी चीज़ें थी, नोएडा, गाज़ियाबाद, Delhi annual encounter with bad air has been compounded by the lack of concentrated strategy. तो हमारी इतनी अच्छी स्ट्रैटेजी नहीं है क्योंकि जो पोस्ट हार्वेस्ट जो स्टबल बर्निंग होती है हरियाणा पंजाब में, है ना, तो उससे तो काफ़ी ज़्यादा फ्यूम्स वगैरह क्रिएट होता है दिल्ली वाले रीजन में। एंड जो दिल्ली पंजाब गवर्नमेंट होती है वो बार बार ब्लेम गेम खेलती रहती है कि वहाँ वाले उन्होंने जो स्टबल है वो बर्न कर दी है ना, पराली वगैरह जलाना। And there is very little evidence so far that the two governments have plan. अभी मतलब ऐसा कुछ है नहीं कि कोई प्लान इसमें एक्चुअल में काम हो रहा है। एंड जैसे अभी कुछ, अ, जो सोल्यूशंस थे वो लिए गए थे, है ना, जैसे क्या लिया गया था कि हमको क्या करना है, बायो डिकम्पोजर, है ना, स्टबल के मैनेजमेंट के लिए बायो डिकम्पोजर का यूज़ करना है। तो ये जो आई ए आर आई है यानी कि इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो दिल्ली में है, तो उसने ये बनाया था, डेवलप किया था। तो ये केवल जो केवल 2 मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ लैंड है वहीं पे जो जहाँ पे स्टबल बर्न किया जाता है वहीं पे ये यूज़ होगा। And I A R I has reported a 5 time increase in farm fires, है ना, जो फार्म फायर है उसमें 5 टाइम इंक्रीज में इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है first week week of October compare to the corresponding last, uh, जो ईयर था। This year is largely because the area under short duration paddy is on the rise, है ना, पैडी जो है काफ़ी तेज़ी से ग्रो किया है, मतलब बढ़े हुए हैं। And farmers are in a haste to prepare their fields, है ना, अभी जो विंटर क्रॉप होंगी तो उनको ये जल्दीबाजी है कि उनको वो लगानी है, इस वजह से इसको जल्दी से क्या करना है, म-, मतलब हटाओ और फिर इनको जलाओ, बर्न करो। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसका कोई भी ऐसा सोल्यूशन इसमें नहीं दिख रहा है। And the issue involves pollution, livelihoods and require the state in the region to keep talking, है ना, एक दूसरे से बातचीत करें, जो एग्रीकल्चरिस्ट हैं उनसे बातचीत करें, उनकी जो हेल्प है वो सारी चीज़ें ले सकें, तभी कुछ हो सकता है। पोल्यूशन कंट्रोल अथॉरिटीज़ जो हैं उनमें, अ, वो कुछ कर सकती हैं काम। रिकवरी एंड इट्स डिसकंटेंट्स, तो यहाँ पे न्यू एमपीसी जो न्यू मॉनेटरी पॉलिसी है, unambiguous messaging on inflation should help buyers of government bonds take the risk, है ना। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि जो इकोनॉमी है वो काफ़ी मतलब, अ, रिबाउंड हो रही है faster than earlier expected and year on year comparison only partly held by economic weaknesses, है ना। तो मतलब हम 2020 को जहाँ पे हमने काफ़ी होपफुल वाला मतलब अच्छा एक ऑप्टिमिस्टिक बोल रहे थे कि अच्छा होगा, लेकिन अभी, अ, जो है अब ये कब फाइनेंशियल ईयर जाएगा तो उसका, उसके बारे में सोच रहे हैं। एंड इकोनॉमिक चैलेंजेस जो हैं, uh, may persist for the, uh, foreseeable future. The economic scars of the last 6 month are likely to take time, है ना। इतनी जल्दी तो मतलब जो हमारी इकोनॉमी में शट डाउन हुआ है और ये सारी चीज़ें हमको देखने को मिली हैं कि, अ, जो बिजनेसेस हैं वो बंद हो गए हैं, स्मॉल फर्म्स हैं उनको कैपिटल जनरेट नहीं हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें इतनी आसानी से तो हम रिकवर नहीं कर सकते। तो जो फाइनेंशियल सिस्टम है वहाँ पे अभी हमें सोल्यूशन किस चीज़ की ज़रूरत है, लार्ज बीओपी सरप्लस की, और स्ट्रॉन्गर डोमेस्टिक डिमांड की, जो आपको पता है कि डोमेस्टिक डिमांड भी बिल्कुल उसका मतलब वो ज़ीरो हो गई है, है ना, लोगों के पास पैसा नहीं है तो डिमांड कहाँ से करेंगे। Which will take time and is best achieve through a well design fiscal stimulus. तो फिस्कल स्टिमुलस हो सकता है एक वेल डिज़ाइन, और जो आरबीआई और जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है which have been proactive, है ना। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का गठन ही इसलिए किया गया था ताकि वो एक इस टाइम की जो सिचुएशन होती है इसमें वो हेल्प कर सके, है ना। तो ये सब है। Creative and accommodative so far may have to stay so for a while longer. तो यहाँ पे कुछ मतलब जो बैंक है, है ना, तो उसकी यही बोला गया था कि जो आरबीआई है, जो रेपो रेट है, मतलब जिस पे इंडियन गवर्नमेंट उधार लेती है, और जो दूसरा जो जी एस ई सी है, यानी कि वो वह ऊपर जिस पर जो कोई पर्सन होता है इंडिविजुअल या फिर जो प्राइवेट फर्म होते हैं उनको आ, क्या देते हैं, लोन देते हैं, है ना, उधार देते हैं। तो ये G S E G G S E yield इसको बोलते हैं, है ना। The the second is the gap between. तो इसमें यही चीज़ बोल रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा मतलब ये uh, जोखिम भरा होगा ये, है ना, जो दूसरा वाला है इससे, क्योंकि टर्म uh, जो है term premium can be influenced by the R B I's action. तो यही सब चीज़ें कि कुछ इसको टैकल करने के लिए, मतलब अभी जो हमारा क्या है, जो डॉलर मतलब काफ़ी ज़्यादा है, है ना, डॉलर जो है यहाँ पे इंडिया में, जो हमारे फॉरेक्स फॉरेक्स रिजर्व हमने अभी भी पढ़ा था ना, जब डॉलर ज़्यादा है that means ज़रूरत से ज़्यादा हमको डॉलर मिल रहा है, तो जो हमारे फॉरेक्स रिजर्व होंगे ऑब्वियसली उनमें क्या होगा, वो उसमें ज़्यादा वृद्धि होगी, है ना। और ये हमारी जो डोमेस्टिक इकोनॉमी की अगर हम बात करें, जो घरेलू अर्थव्यवस्था है वो बहुत ही वीक है, जिस वजह से हमारा जो इम्पोर्ट है वो भी क्या है, कमज़ोर है, है ना। तो ये सब है। और चाइना की अगर हम बात करें तो यहाँ पे प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है, तो इस वजह से उनका एक्सपोर्ट भी ज़्यादा है। तो हमें एक्सपोर्ट भी बढ़ाने की ज़रूरत है, है ना, डोमेस्टिक डिमांड क्रिएट करने की ज़रूरत है। इसके लिए जो आरबीआई है उन्होंने जैसे T L T R O जैसे है, टारगेटेड रिफाइनेंसिंग ऑपरेशंस, है ना, क्रेडिट ग्रोथ को बूस्ट करने के लिए, जो ऋण वृद्धि है उसको बढ़ाने के लिए ये सारे मेजर लिए गए थे, लक्षित पुनर्वित्त जो संचालन जिसे बोलते हैं ना। तो होम लोन के लिए भी मतलब ये कुछ इनिशिएटिव लिए गए थे, cyclic changes in risk weight in home loans, higher single borrowers limits. तो यही सब चीज़ें बोली गई हैं इसमें कि ये सारे मेजर लिए जाने चाहिए। Uttarakhand mulls plantation drive in other state to clear compensatory afforestation backlog, ठीक है। अभी आपको पता है कि उत्तर प्रदेश और राजस्थान में फिर यहाँ पे क्या करेंगे, फॉरेस्ट्रेशन का काम किया जा रहा है, क्योंकि ये बोल रहे हैं कि जो प्रॉपर सूटेबल लैंड है, है ना, five thousand fif thirty five hectare की, तो यहाँ पे उत्तराखंड में वो मतलब शॉर्टेज है उसकी, तो इस वजह से अब राजस्थान और बुंदेलखंड रीजन जो उत्तर प्रदेश का है वहाँ पे plantation drive Uttarakhand forest department के द्वारा शुरू की जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कैंपा दिख रहा होगा, तो कैंपा क्या होता है, कंपनसेटरी अफॉरेस्ट्रेशन, है ना। तो कैंपा के बारे में देख लेते हैं हम एक बार, एग्जैक्टली है क्या ये।
तो ये पेपर थ्री से हो गया environment pollution degradation environmental impact assessment है ना। तो Supreme Court of India ordered for establishment of compensatory afforestation fund and compensatory afforestation fund management and planning authority CAMPA 2001 में हुआ था। इसका हिंदी में अगर हम नाम बोले तो क्षतिपूर्ति, क्षतिपूरक वनीकरण कोष एवं क्षतिपूरक वनीकरण कोष प्रबंधन योजना प्राधिकरण, ठीक है। तो ये दोनों ही लैंग्वेज में आपको थोड़ा देखना चाहिए ताकि आप हिंदी में जब देखें तो कंफ्यूज ना हो और इंग्लिश में देखें तो हिंदी में आपको मतलब सब दोनों ही लैंग्वेज में, क्योंकि कभी-कभी इंग्लिश का जो पेपर रहता है वो काफ़ी टफ रहता है तो हिंदी देखनी पड़ती है। और कभी हिंदी ऐसी रहती है कि आपको कैंपा देख के समझ आ जाएगा, लेकिन क्षतिपूरक वनीकरण कोष, क्षतिपूरक वनीकरण कोष प्रबंधन योजना प्राधिकरण देख के समझ नहीं आएगा। तो इस वजह से मैंने यहाँ पे लिखा है दोनों ही लैंग्वेज में। तो 2001 में ये किया गया था। राज्यों में क्षतिपूरक वनीकरण के लिए एकत्र धनराशि का राज्यों द्वारा अल्प उपयोग किए जाने संबंधी शुरुआती अनुभव के साथ, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय ने दिया था ये। तो 2006 में जो एडहोक कैंपा था वो भी इस्टेब्लिश किया गया था, है ना, for management of compensatory afforestation fund. ये मतलब ये है ना कि कहीं पे आपने कुछ डेवलपमेंट किया उसकी जगह पे फिर आपको क्या करना है, प्लांटेशन आपको करना होगा, है ना, मतलब वनीकरण करना होगा कि पूरी तरह से डिफॉरेस्टेशन ना हो जाए। <coughs> तो कैंपा एक्ट जो है to compensate the loss of forest area and to maintain the sustainability the government of India came up with a well defined act, है ना। ये जो कैंपा एक्ट था उसके बाद ये आया and establish the national compensatory afforestation fund under public account of India, जो पी ए आई है उसके अंतर्गत ये हुआ। और फिर स्टेट के लिए भी था, जैसे अभी स्टेट कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड की ही हम बात कर रहे थे अभी ना, ईच स्टेट के लिए भी बना, हर स्टेट के लिए बना हुआ है। और जो ये फंड है ये रिसीव होते हैं payments, will receive payments for compensatory afforestation, net present value of forest, N P V and other project specific payments, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो उसके बारे में। और भी कुछ इश्यूज भी इससे रिलेटेड यही है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया था कि जो इससे रिलेटेड जो फंड है वो यूटिलाइज नहीं किए गए हैं, under utilise by states and is ordered by centrally pooling of funds under the hoc compensatory afforestation, ठीक है। तो कुछ ये इसके हैं, यूटिलाइजेशन ऑफ कैंपा फंड का मतलब ये है कि प्रॉपरली वो यूटिलाइज नहीं किए गए हैं, है ना। और नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो देख लेते हैं। यहाँ पे कंसर्न यही है कि कुछ लीगल चैलेंजेस मतलब फेस करने पड़ेंगे, क्योंकि जब यहाँ पे आपको राजस्थान की जो लोकल गवर्नमेंट है और उत्तर प्रदेश की लोकल गवर्नमेंट है, डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी है, उनसे भी आपको कोऑर्डिनेशन करके चलना होगा, है ना। तो क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, प्लांटेशन ड्राइव होगी तो उसके बारे में पूरा डेटा वगैरह सब कुछ पता होना पड़ेगा, वहाँ से डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी का अप्रूवल भी लेना पड़ेगा। इससे पहले जब यूपी और मतलब जब स्प्लिट नहीं हुआ था उत्तराखंड यूपी से, तो वहाँ पे जो था ललितपुर, हरदोई और उन्नाव जो डिस्ट्रिक्ट है, तो वहाँ पे जो डाइवर्जन ऑफ फॉरेस्ट लैंड था टेहरी डैम की वजह से, तो वहाँ पे किया जाता था प्लांटेशन, ठीक है।
नेक्स्ट न्यूज़ है Delhi's first plasma bank issue issues over two thousand units ठीक है। तो दिल्ली का फर्स्ट प्लाज्मा बैंक आपको पता होना चाहिए क्या नाम है उसका, institute for institute for liver and biliary sciences I L B S, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि दो हज़ार से ज़्यादा प्लाज्मा यूनिट जो कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स हैं वो मतलब अपना जो कॉन्वलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी है तो वो देने को वहाँ पे वो रेडी है उसके लिए, है ना। तो यही चीज़ है, बस नाम याद रखना फर्स्ट प्लाज्मा बैंक इंडिया का। N C R T C fine rupees fifty lakh for violating air pollution, ठीक है। तो फिफ्टी लाख जो है national capital region transport corporation में फ़ाइन लगा है क्योंकि उन्होंने जो डस्ट पोल्यूशन कंट्रोल जो नॉर्म्स थे उनको ठीक तरह से फॉलो नहीं किया है ना। तो एक बार एन सी आर टी सी के बारे में देखना ज़रूरी है। N C R T C क्या है? ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट ऑफ दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान का एक जॉइंट वेंचर है, ठीक है। अगर ये पूछा जाता है कि ये है क्या, तो ये एक जॉइंट वेंचर कंपनी है, company of government of India, state of Delhi, Haryana, Rajasthan, Uttar Pradesh. और ये जो रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है, ठीक है, project across the national capital region, तो उसके लिए ये इम्प्लीमेंट किया गया था। और ये balanced and sustainable urban development through better connectivity access है ना, कि अर्बन डेवलपमेंट, शहरी विकासीकरण जो हो और उसके लिए मतलब बेटर कनेक्टिविटी और एक्सेस के लिए था। इलेवेंथ ऑफ जुलाई 2013 को यूनियन कैबिनेट ने इसको अप्रूव किया था, constitution of national capital region transport corporation limited under companies act, ठीक है। तो ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। 1956, दो, दो हज़ार तेरह में 11 जुलाई को इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, किसके अंतर्गत, कंपनी अधिनियम 1956 के अंतर्गत, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। And N C R T C has been incorporated first August 2013, ठीक है। और जो विकास कुमार, विनय कुमार सिंह थे, इसको अपॉइंटमेंट इनका किया गया managing director and R R T corridors priorities for implementation. तो बस यही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Next, climate change driving butterflies moths higher up Himalayan study, है ना। तो ये हम बटरफ्लाई के बारे में काफ़ी तीन चार दिनों से पढ़ रहे हैं। कृष्णा, पिकॉक, ये सब बटरफ्लाई की न्यू स्पीसीज थी, है ना, नेशनल। तो यहाँ पे ये चीज़ है कि जो टेम्परेचर राइज हो रहा है हिमालयन रीजन में, तो यहाँ से क्या हो रहा है, बहुत सारी जो स्पीसीज़ हैं मोथ की हैं और बटरफ्लाइज की हैं, तो वो फ्ली कर रही हैं, मतलब इधर उधर जा रही हैं। और this study will be used as a baseline indicator to track the impact of climate change on animals. तो यहाँ पे ये देखा गया है कि हिमालय जो है वो 35% ऑफ लिपिडोपेट्रा, ठीक है, लिपिडोपेट्रा का होम है। और लिपिडोपेट्रा क्या होता है, the order of insect that includes butterflies and moth species found in India, ठीक है, ये है। एंड ये जो सर्वे है ये फंडेड किया जा रहा है ministry of environment forest and climate change के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा फंड किया जा रहा है, ministry of environment forest and climate change के द्वारा। एंड कैरिड किसके द्वारा किया जा रहा है, geological survey of India Z S I के द्वारा, ठीक है। आइडेंटिफाइड 49 स्पीसीज इन्होंने मोथ की ढूंढी है एंड 70 स्पीसीज जो है तितलियों की ढूंढी है ऐसी, ठीक है। जो, जो यहाँ पे यही चीज़ बोली गई है कि 1000 metres between their current and previously recorded जो मीन हैबिटेट एल्टीट्यूड्स हैं वहाँ पे देखा गया है ना। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत और जो डेटा है ये देख लेते हैं कि these include the moth species तो यहाँ पे उनके नाम दिए गए हैं ट्रेचिया और प्लेना तो ये आप खुद से एक बार पढ़ सकते हो, ठीक है, ये मुझसे प्रोनाउंस नहीं किए जाएँगे। The common map जो है इसके लिए Tully's bush blue butterflies previously found in two thousand five hundred metre has been recorded historical data and बाकी के जो अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उत्तराखंड में, ठीक है, तो वहाँ पे भी पाई गई थी three thousand three thousand five hundred seventy seven. Ladakh में इंडियन रेड एडमिरल बटरफ्लाई है, ठीक है, वहाँ पे फाउंड की गई थी। और इसके अलावा eight moth species including the mulberry silk worm है ना, ये moth and tiger moth which would historically found at 2000 meter are now typically found at 3500 more higher altitudes. तो यही सारी चीज़ें यहाँ पे बोली गई हैं। और अगर ये पूछा जाता है कि ये क्यों मतलब राइजिंग जो इनका क्या हो रहा है, मतलब इनका इधर उधर आने जाने का जो क्या रीज़न है, तो वो यही है कि जो ग्लेशियर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा मतलब वाटर स्कैरिसिटी हो रही है क्लाइमेट चेंज की वजह से, ग्लेशियर हमारे जो हैं वो मेल्ट हो रहे हैं and Himalayas has been a major reason for the altitudinal shift of Leopardpetra. और साथ में जो टेम्परेचर राइज है, है ना, वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्रीज, श्रब्स और प्लांट्स हैं वो क्या है काफ़ी मतलब जो Himalayas are now found only higher up in the mountains. तो ये है। ह्यूमन हैबिटेशन भी है, है ना, जो इंक्रोचमेंट वगैरह होती है ह्यूमंस के द्वारा, तो उसकी वजह से भी ये सारी चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पे न्यूज़ है, property card card launched will end disputes. तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आज की कि survey of villages and mapping with improvise technology, ठीक है, इसको स्वामित्व भी बोला जा रहा है, स्वामित्व या फिर survey of villages and mapping with improvise technology. तो ये आपको पता होगा पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है, क्या आप मुझे बता सकते हैं? आप नहीं बताते हैं तो मैं ये आपको बता देती हूँ, twenty fourth of April twenty twenty को भी अभी मनाया गया था, ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को नेशनल पंचायती दिवस, राष्ट्रीय पंचायती दिवस मनाया जाता है। और मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने ये स्कीम जो थी ये लॉन्च की थी इसी दिन, ठीक है, इसी दिन ये स्वामित्व स्कीम लॉन्च की गई थी। और यहाँ पे ये स्कीम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बोला गया है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा कि स्कीम क्या करेगी, डिस्ट्रीब्यूट करेगी प्रॉपर्टी कार्ड्स, है ना। जैसे हमारे आधार कार्ड होता है ना, तो आधार कार्ड में हमारे क्या होता है, यूनिक आईडी आइडेंटिटी जो नंबर होता है वो उस तरीका का नंबर रहता है। तो यहाँ पे भी हमें एक, एक नंबर दिया जाएगा एंड रिजॉल्व करेंगे लैंड डिस्प्यूट को। With the help of property cards a lot of dispute in village can get resolve, है ना। No one needs to be worried about issues like encroachment. अब गाँव में भी तो ऐसा होता है ना, धीरे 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 जैसे चाइना करता है उसी तरह से गाँव वाले लोग भी मतलब एक दूसरे की ज़मीनों पर उनकी नज़र रहती है और वो हथिया लेते हैं और एक मतलब धीरे धीरे करके एक पूरा जो पार्ट होता है लैंड का वो अपने नाम उनके हो जाती है, मतलब कर देते हैं। फिर लोग क्या है कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाते हैं, पैसा वेस्ट होता है, टाइम ख़राब होता है। तो ज़्यादा मतलब जितना उनको उस लैंड से नहीं मिलना था उतना उनका टाइम, मनी और ये सब चीज़ों में चला जाता है। तो इस वजह से यहाँ पे एक काफ़ी एक अच्छा ये स्टेप है। अगर ये ठीक तरीके से प्रॉपर मतलब इसका इम्प्लीमेंटेशन होता है ना? तो government will try to provide the cards to every rural household. तो एक गाँव के लिए है mainly every rural house hold को दिया जाएगा। एंड जो बोला जा रहा है कि next three to four years यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक ये होगा। और फ़र्स्ट फ़ेज़ जो होगा इसके वन लाख बेनिफिशरी होंगे including residents of three forty six villages है ना, यूपी में। यूपी, हरियाणा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और कर्नाटका। तो ये छह जो स्टेट है, इनका नाम याद रखना, ठीक है कौन कौन से हैं? यूपी, हरियाणा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, कर्नाटका। तो फ़र्स्ट फ़ेज़ में इनमें ही यहाँ पे मतलब ये पायलट बेसिस पर शुरू किया जा रहा है। And scheme envisages mapping mapping होगी उसके बाद 6.62 लाख विलेजेस की पूरी कंट्री में to be carried out by Survey of India ठीक है। तो सर्वे ऑफ़ इंडिया के साथ ये मिलके ये किया जा रहा है और इससे मतलब जो इम्प्लीमेंट हो गया किसके तहत ये होगा स्टेट में, पंचायती राज और revenue act and can decide on the type of card to be distributed. तो अलग अलग जगहों पे अलग अलग नाम से भी ये जाना जाएगा, जैसे टाइटल डीड जो है वो हरियाणा में, रूरल प्रॉपर्टी ओनरशिप जो है वो कर्नाटका में, अधिकार अभिलेख एमपी में, और सनद जो होगा महाराष्ट्र में, और संवित्ता जो अभिलेख है वो उत्तराखंड में, और घरौनी जो है वो उत्तर प्रदेश में इसे बोला जाएगा, ठीक है। बाकी कुछ और न्यूज़ रह जाती है क्या? <clears throat> यहाँ पे बच्चों से रिलेटेड है। यहाँ पे तो देखो first in line for Covid vaccine those at high risk exposure. तो यहाँ पे बस जो हमारे जयशंकर मिनिस्टर हैं तो उन्होंने यही चीज़ बोली थी कि प्रायोरिटी सेट की जाएगी और जो वायरस है है ना, वायरस ये बोला गया है कि विच अभी जो लास्ट टाइम पे जो एक फ्लोरिडा पेपर था तो उसमें ये चीज़ बोला गया कि which uses gene editing technology to detect the virus in less than thirty minutes has been developed. तो जो new Delhi based C S I R institute है और जीनोमिक एंड इंटीग्रेटिव बायोलॉजी, तो इन्होंने ये बोला है कि मतलब आप ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कोशिश करें कि जो बिग गैदरिंग्स हैं और जो ऑस्टेंटेनियस जो फेस्टिवल होते हैं, ऑस्टेंटेशियस, ठीक है, यानी कि जो आडंबर जो दिखावटीपूर्ण तरीके से आप करते हो, है ना, तो वो चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे किसी भी रिलीजन में हमारे भगवान ने हमें नहीं कहा है कि हमें ऐसे दिखावटी तरीके से आपको इस चीज़ को सेलिब्रेशन करना है, आपको पंडाल्स में जाना है या फिर टेम्पल्स में जाना है, आपको मॉस्क्यू में जाना है प्रे करने के लिए। So there is no need to congregate in large numbers to prove your faith और योर रिलीजन, है ना। तो इस वजह से आप मतलब मत जाइएगा कहीं भी बाहर बाहर, फेथ जो है अपने दिल में होनी चाहिए। अब one one zero nine eight child line booth at the New Delhi railway station. तो ये बोला गया है कि लॉकडाउन में जो था बच्चों की चाइल्ड ट्रैफिकिंग में काफ़ी सर्च देखने को मिल रहा है। Twenty six lakh distress call आई है one zero nine eight number पे and one point nine two lakh intervention March to August and case जो चाइल्ड मैरिज के टेन थाउजेंड प्लस ये हुए हैं, ठीक है। तो डेटा जो लॉन्च किया गया national child line one zero nine eight के तहत ये किया गया था।
तो यहाँ पे चाइल्ड लाइन इंडिया फाउंडेशन के बारे में देखना जरूरी है। ये लार्जेस्ट नेटवर्क है of agency involve in protection of children and ये नोडल एजेंसी है जो ministry of women and child welfare के द्वारा डेवलप की गई थी, चाइल्ड डेवलपमेंट के द्वारा ये अपॉइंट की गई थी to manage child line helpline 1098 है ना, free emergency phone service for children in need aid and assistant. जिनको भी चाहिए फ्री में असिस्टेंट चाहिए, एड चाहिए, तो उनके लिए ये थी 1098। और यहाँ पे काफ़ी सारी कॉल्स अभी आई है। It is also the sole agency body responsible for establishing the child line service across the country. इनको मॉनिटरी करना और उनकी मॉनिटरिंग के बाद सर्विस डिलीवरी है ना, फाइनेंस, ट्रेनिंग, रिसर्च, डॉक्यूमेंटेशन, तो ये सब चीज़ें इसका काम है। किसका? चाइल्ड लाइन इंडिया फाउंडेशन। यहाँ पे हमने क्योंकि जूलॉजिकल सर्वे के बारे में देखा था, तो जूलॉजिकल सर्वे के बारे में आपको ये पता होना चाहिए कि सबॉर्डिनेट ऑर्गेनाइजेशन है ministry of environment and forest department के तहत, फॉरेस्ट के तहत इस्टेब्लिशमेंट 1916 में इस्टेब्लिश हुआ था। फोनेस्टिक सर्वे इसका होता है, ठीक है। और बाकी मैंने बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में भी कल आपको बताया था। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कोलकाता में, 60 regional station located at different geography location of the country, ठीक है। तो ये सब चीज़ें याद रखनी है। बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी वो आप मुझे बता सकते हो, या फिर आप गूगल करके अपने नोट्स में ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो thank you, have a nice nice day.